नमस्कार दोस्तों दोस्तों बीएसएससी, देखिए बीएसएससी का प्रैक्टिस सेट आपका प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे करवाया जा रहा है। देखिए एग्जाम डेट आपका कभी भी आ सकता है, तो आपको जो है प्रैक्टिस सेट डेली लगाना है और आप चाहें तो दो सेट भी आप लगा सकते हैं, क्योंकि देखिए जितना आप सेट लगाएंगे उतना ही आप बेहतर होंगे Bihar एसएससी के लिए। इसमें देखेंगे तो आपका वॉल्यूम थ्री प्रैक्टिस सेट निकाला गया है रुक्मिणी पब्लिकेशन का। इसमें दोस्तों आपका जो है बीस प्रैक्टिस सेट दिया गया है, ठीक है, और हमने जो है दो सेट आपका कंप्लीट कर दिया है। आज हम देखेंगे सेट नंबर थ्री। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा आपका सेट नंबर थ्री। चलिए पहला हमारा यानी दोस्तों हम gk जीएस से देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका जो है gk जीएस छः नंबर से शुरू हो रहा है। देखिए पहला यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका बोला कि ग्राम और लघु उद्योग समिति को डैश के रूप में भी जाना जाता है। किस रूप में हम इसको जानते हैं? देखिए इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका कार्वे समिति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है छठे का बी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए वर्ष 1955 में ग्राम और लघु उद्योग समिति का गठन हुआ था, ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा। अगला है कि उस्ताद अकबर अली खां को निम्नलिखित में से किस संगीत वाद्य यंत्र में उनके योगदान के लिए याद किया जाता है? आंसर आप देखेंगे तो आपका सरोद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका बी सही उत्तर होगा। उनका संबंध जो है भारतीय संगीत की हिंदुस्तानी परंपरा से भी था। उन्हें भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ सड़सठ में पद्म भूषण और उन्नीस सौ नवासी में पद्म विभूषण से सम्मानित भी किया गया है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत प्रत्येक वित्तीय वर्ष में कितने न्यूनतम दिनों की गारंटी शुदा मजदूरी रोजगार ऐसे प्रत्येक परिवार को प्रदान किया जाना होता है जिसके वयस्क सदस्य अकुशल मजदूरी है ना, मजदूरी का काम करने के लिए स्वेच्छा से काम करते हैं। इसका सही आंसर आप देखेंगे तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सौ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन। बोला कि आ, साल आ, साल बबुल और बांस जो शुष्क उष्णकटिबंधीय वन के प्रकार हैं में वार्षिक वर्षा की मात्रा जो है कितनी होती है? देखिए वार्षिक वर्षा की मात्रा पूछ रहा है तो इसमें देखेंगे इक्यावन सेंटीमीटर से लेकर के एक सौ इक्यावन सेंटीमीटर तक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है नाइन्थ का हमारा डी सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ वार्षिक चक्र के भीतर पाँच से छः शुष्क महीनों के साथ कम वार्षिक वर्ष होता है। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा उपयोग की जाने वाली साख नियंत्रण की जो है गुणात्मक है ना, गुणात्मक माप है? तो गुणात्मक माप है तो देखिए इसमें आंसर देखेंगे तो ये आपका नैतिक दाब होगा, यानी ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका बी सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। बोला कि राज्य के नीति निर्देशक निर्देशक सिद्धांतों के किस अनुच्छेद के तहत मातृत्व अवकाश पर एक कामकाजी महिला को नियोक्ता से सभी मातृत्व लाभ प्राप्त करना चाहिए?
देखिए इसका सही आंसर आप क्वेश्चन नंबर ग्यारह का देखेंगे, अनुच्छेद बयालीस जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। देखिए आरबीआई के साख नियंत्रण के दो विधि हैं, जिसमें से आपको गुणात्मक होता है और दूसरा आपको जो है परिणाम परिणात्मक होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन से अरुणाचल प्रदेश की आदि जनजातीय द्वारा, है ना, आदि जनजातीय द्वारा की जाने वाली एक नृत्य शैली है? इसका आंसर देखेंगे तो आपका तापू हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो है बारह का डी सही उत्तर होगा। एक्स और वाई एक रेस्तरों में प्रबंधकों के रूप में काम कर रहे हैं, लेकिन उन्हें समान काम के लिए असमान वेतन मिलता है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का कौन सा अनुच्छेद समान काम के लिए समान वेतन का प्रावधान करता है? इसका सही आंसर देखेंगे तो अनुच्छेद उनतालीस जो है सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दोस्तों डी सही आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद अड़तीस में क्या है? देखिए अनुच्छेद अड़तीस में देखेंगे तो राज्य लोक कल्याण की अभिवृद्धि के लिए सामाजिक व्यवस्था बनाएगा। अनुच्छेद चालीस में आप सभी को पता है पंचायतों गठन है दोस्तों। और अनुच्छेद इकतालीस में देखेंगे तो राज्य राज्य कुछ दशाओं में काम, शिक्षा तथा लोक सहायता पाने का अधिकार प्राप्त करने का आभारी उपबंध करेगा, ठीक है। तो ये चारों को आपको अच्छे से याद रखना है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदह देखेंगे, बोला कि भारत का पहला और दुनिया का दूसरा सौ प्रतिशत मेथनॉल संचालित प्रोटोटाइप ट्रक ट्रक का अनावरण डैश में किया गया था, यानी कहाँ पर यह आपका किया गया था? तो ये आपका बेंगलुरु में किया गया था, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी होगा। अगला कि एझामा जाति से आने वाले समाज सुधारक नारायण गुरु, जिन्होंने जाति विरोधी आंदोलन का प्रचार प्रसार किया, उनका जन्म भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में हुआ था? देखिए उनका जन्म आप देखेंगे तो केरल में हुआ था, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। दोस्तों BSSC inter level का प्रैक्टिस सेट आपका कराया जा रहा है डेली बेसिस पे। अगर आपको ज्वाइन होकर सेट बनाना है तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। ये रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है BSSC inter level लिख करके मैसेज कर दीजिए। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे। दिल बोला कि मधुमक्खी में नर, इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपको हो जाएगा हेप्लाइड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे सोलह का ए सही हो जाएगा। नर में केवल सोलह गुणसूत्र होते हैं। चलिए अगला हमारा है सूची एक और सूची दो को मिलान करके बताना है सत्रह नंबर का। देखिए दो अंगों पर चलना अगर आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों होमो होमोई रेक्टस हो जाएगा। होमोसेपियंस की बात कर लेते हैं तो आधुनिक मनुष्य होगा। जावा मानव की बात करते हैं तो वानर जैसा होगा, ठीक है। और ड्रायोपिथेकस की बात कर लेते हैं तो होवागो डिब्रिज होगा, ठीक है। तो आप अच्छे से देख सकते हैं, इसका ऑप्शन नंबर आपका सी सही उत्तर हो जाएगा।
चलिए अगला हमारा प्रश्न है, कितने ग्राम पोटेशियम क्लोराइड 250 ग्राम संतृप्त विलयन में पाए जाते हैं? यदि पोटेशियम क्लोराइड की विलेयता जो है 25 डिग्री सेल्सियस पर 35.8 है। इसका आंसर आपको हो जाएगा पैंसठ दशमलव नौ G M, option number A right उत्तर होगा। कौन सबसे तीव्र गति से ऑक्सीजन का अवशोषण करता है? देखिए ऑक्सीजन का अवशोषण करता है तो इसका आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आ, बोला कि पायरोगलोल का क्षारीय विलयन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है दोस्तों 19 का ए राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, एक धातु का ब्लॉक जिसका आयतन 500 सेंटीमीटर के पावर थ्री, एक घनत्व जो घनत्व दोस्तों देखेंगे तो टू जी टू जी एम बटे सी एम के पावर थ्री है, है ना। एक कमानीदार तुला द्वारा जो कि लटकाया गया है, जिसकी एक चौड़ा आयतन जल में आयतन जल में डूबा हुआ है। कमानीदार तुला पर पठन न्यूटन में जो है न्यूटन में कितना होगा? तो न्यूटन के बारे में पूछ रहा है, तो देखिए इसका आंसर आप देखेंगे ट्वेंटी का, तो आपको हो जाएगा eight point seven five seven five यानी आठ दशमलव सात सौ पचास एन हो जाएगा, यानी न्यूटन में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन, ये आपका रीजनिंग का प्रश्न है। आगे हम बढ़ते हैं, आगे हम gk जीएस को देख लेते हैं। यहाँ से है क्वेश्चन नंबर छत्तीस से, बोला पैगंबर मोहम्मद के कथनों या दैनिक शिक्षाओं को उनकी मृत्यु के बाद उनके अनुयायियों द्वारा संकलित किया गया और उसे डैश कहा गया, और उसे दोस्तों क्या कहा गया? देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो उसको जो है हदीस कहा गया है। क्या कहा गया? हदीस। देखिए मुस्लिम कानून का चार आधार है, कुरान, हदीस, इजमा और शरीयत है। भारत के उत्तरी मैदानों का वह भाग जिसमें प्राचीन जलोढ़ मौजूद है क्या कहलाता है? दोस्तों उसको जो है हम बांगर कहते हैं। क्या कहते हैं? बांगर। ऑप्शन नंबर देखेंगे सैंतीस का तो डी होगा। देखिए जलोढ़ मिट्टी दो भागों में बांटा गया है, बांगर और खादर, ठीक है, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला है कि रॉलेट एक्ट पारित किए जाने के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन थी? देखिए ब्रिटिश वायसराय पूछ रहा है दोस्तों, तो इसका आंसर देखेंगे तो ये आपका लॉर्ड चेम्सफोर्ड जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है अड़तीस का ए राइट होगा। रोलेक्ट एक्ट जो है मार्च 1919 को लागू, जो कि सो आ, क्या लिखा गया है, सेडियल है ना, सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर आधारित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, तमिलनाडु के आधिकारिक और सबसे प्रमुख वाला तमिल का संबंध किस भाषा परिवार से है? किस भाषा परिवार से है? तो ये आपका द्रविड़ हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए द्रविड़ भाषा परिवार में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा तेलुगु है, जो मुख्यतः आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में बोली जाती है।
भारत का इनमें से कौन सा बैंक जो है सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है? सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है तो ये आपका हो जाएगा इंडियन ओवरसीज बैंक होगा। क्या होगा आंसर? इंडियन ओवरसीज बैंक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी राइट होगा। बोला कि डैश एक संकरी पट्टी में स्थित क्षोभमंडल में अत्यधिक ऊंचाई 12000 मीटर से अधिक है। पश्चिमी हवाएं होती है, इनकी गति में यानी इसकी गति गर्मी में 110 किलोमीटर प्रति घंटा तथा सर्दी में एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा से जो है अधिक होती है। तो इसका आंसर देखेंगे तो आपका जेट धाराएं हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है इकतालीस का सी होगा। गांधी इरविन समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे? कौन से वर्ष में हस्ताक्षर किया गया था? तो ये आपका वर्ष 1931 होगा। क्या होगा? वर्ष 1931, ऑप्शन नंबर सी। देखिए सरोजिनी नायडू ने गांधी और इरविन को दो महा दो महात्माओं का मिलन कहा है। स्वतंत्रता के बाद भारत ने डैश में अपनी पहली पंचवर्षीय योजना जो है शुरू किया है। इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन जो है सही उत्तर हो जाएगा। देखिए प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर छप्पन के बीच में हेरोड डोमर्स मॉडल पर यह आपका आधारित है। ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। और जो आपका प्रथम पंचवर्षीय योजना है कृषि पर बहुत ही अच्छा खासा जो है जोर दिया गया था। निम्नलिखित यूनानी शासकों में से किसने मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था? इसका उत्तर देखेंगे तो आपका सेल्यूकस निकेटर हो जाएगा आंसर। ऑप्शन नंबर दोस्तों सी होगा। देखिए मौर्य वंश का संस्थापक जो है चंद्रगुप्त मौर्य था, जन्म 345 ईसा पूर्व में हुआ था। ये पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। मोहन बगान एथलेटिक्स क्लब किस शहर में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है कोलकाता में। कहाँ पर? कोलकाता। ऑप्शन नंबर दोस्तों देखेंगे तो डी सही उत्तर होगा। ये आपका क्वेश्चन नंबर हम छियालीस देख लेते हैं। देखिए बोला है कि दो विद्युत परिपथों से प्रवाहित धाराओं का अनुपात जो है एक और चार है। यदि उनके प्रतिरोधों का अनुपात दो एक हो तो उनकी शक्तियों का अनुपात जो है कितना होगा? उनके शक्तियों का अनुपात आप देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा एक और आठ के अनुपात में होगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एक विद्युत परिपथ तप्त किए जाने पर पाँच सौ चालीस वाट पाँच सौ चालीस वाट प्रति मिनट की दर से ऊर्जा की खपत करता है। यदि परिपथ के टर्मिनलों पर वोल्टेज 270 वोल्ट हो तो परिपथ का प्रतिरोध कितना सामान्य रूप से होगा? इसका करेक्ट आंसर आप देखेंगे तो ये आपका 135 ओम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों सैंतालीस का सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से प्रकार के प्रकीर्णन के अनुप्रयोगों की पहचान करके बताइए। देखिए इसमें देखेंगे तो इसमें आपका दिया गया है टिंडन प्रभाव हो जाएगा। उसके बाद देखिए सूर्य का लाल और आकाश का नीला होना, फिर खतरे के संकेतों का लाल होना। तो चार, पाँच और एक जो है यानी option number B right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उल्टा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को निम्न में से कहाँ पर रखा जाना आवश्यक है?
इसका आंसर आपका हो जाएगा अवतल दर्पण के सी और एफ के बीच में। ऑप्शन नंबर जो है उनचास का बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला हमारा, यदि एम, वी और यू क्रमशः आवर्धन प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी को निरूपित करते हैं तो लेंस के लिए एम, वी और यू के मध्य सही संबंध क्या होगा? देखिए सही संबंध देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, एक, दो और तीन जो है सही उत्तर होगा। अब यहाँ पर देखिए कुछ और आपका मैथ रीजनिंग है तो आगे हम gk जीएस को देख लेते हैं। आप देखिए जब ग्रुप में ज्वाइन होंगे तो ये आपको मैथ रीजनिंग gk जीएस सबका जो है आपको 150 क्वेश्चन का सेट दिया जाएगा, वो भी डिस्कशन के साथ आपको दिया जाएगा ताकि आप आराम से बना पाएँ। निम्नलिखित में से किसे जो है वन्य घुड़खर अभ्यारण्य जो है दोस्तों घोषित किया गया है? इसका आंसर आपको हो जाएगा कच्छ का रण हो जाएगा, जो कि आपको गुजरात में देखने को मिलता है, ये आप अच्छे से याद रखिएगा। भारत ने डैश को हराकर अपना पहला महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2023 जीता है। इसका आंसर आपको हो जाएगा इंग्लैंड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। देखिए पहला अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023 का जो उपविजेता रहा है दोस्तों इंग्लैंड तथा विजेता की बात करते हैं तो अपना भारत रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि समाज के कमजोर वर्गों को सामाजिक न्याय दिलाने के लिए महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से किस संघ का गठन किया गया था? कौन से संघ का गठन किया गया था? तो ये आपका सत्य शोधक समाज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे अड़सठ का तो बी सही उत्तर हो जाएगा। ये कब किया गया था? तो 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना किया गया था, ज्योतिबा राव फूले के द्वारा किया गया था। कौन सी नदी घाटी कर्नाटक राज्य की पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला से निकलती है और जिसकी नोयल, काबिनी, अकावती और अमरावती जैसी कई सहायक नदियां हैं? तो ये आपका हो जाएगा कावेरी जो है दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी सही उत्तर हो जाएगा। कावेरी नदी को दक्षिण गंगा भी कहते हैं, यानी दक्षिण गंगा के नाम से भी हम इसको जानते हैं और दक्षिण भारत की गंगा नदी भी इसको कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि दिल्ली में हुमायूं ने निम्नलिखित में से किस शहर का जो है निर्माण करवाया था? तो दोस्तों इसका आंसर देखेंगे कि आपका दीनपनाह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए राइट होगा। देखिए मुगल बादशाह हुमायूं ने दीनपनाह नगर की स्थापना किया है। दूसरा मुगल सम्राट हुमायूं ने, है ना, 1530 में सत्ता संभाली और 1533 में उसने यमुना नदी के तट पर एक शहर यानी दीनपनाह की स्थापना किया था 1533 में। भारत में किस संस्था ने स्वयं सहायता समूहों के सभी सदस्यों के डिजिटलीकरण के लिए प्रोजेक्ट ई शक्ति जो है लॉन्च किया था? प्रोजेक्ट ई शक्ति, तो ये आपको हो जाएगा नाबार्ड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे इकहत्तर का तो सी होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में मानसून के निर्वर्तन में निर्वर्तन के दौरान जो है वर्षा होती है?
इसका आंसर आपको हो जाएगा तमिलनाडु होगा आंसर। क्या होगा दोस्तों? तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। राजा राम मोहन राय की पुस्तक गिफ्ट टू, जो कि मोनोथिस्ट मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई थी, कौन से भाषा में ये आपका लिखा गया था? देखिए तिहत्तर का आंसर आप देखेंगे तो सही उत्तर आपको हो जाएगा फारसी भाषा में लिखा गया था, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है दोस्तों, डिमसा लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस जनजाति द्वारा जो है किया जाता है? इसका आंसर आपका हो जाएगा चौरासी का, सॉरी चौहत्तर का आपका अराकू घाटी हो जाएगा, ए राइट होगा। देखिए डिमसा लोक नृत्य जो है पोरजा जनजाति द्वारा जो है दोस्तों ये आपका किया जाता है। दिमसा आंध्र प्रदेश का एक आदिवासी नृत्य है। उच्च शिक्षा के लिए भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में अंग्रेजों को डैश द्वारा जो है संकल्प निर्माण में शामिल किया गया था। इसका आंसर आपका हो जाएगा लॉर्ड मैकाले हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड मैकाले। देखिए फरवरी 1835 ईस्वी में लॉर्ड मैकाले ने अपना विवरण पत्र प्रस्तुत किया तथा इसके माध्यम से भारत की शिक्षा व्यवस्था को भी एक नई दिशा भी दिया। एक तत्व ए क्लोरीन के साथ अभिक्रिया करके एक उच्च गलनांक वाला यौगिक ACl निर्मित करता है। यह यौगिक बल, यह यौगिक जल में विलय भी हो जाता है। तत्व ए के क्या होने की संभावना जो है सबसे प्रबल है, तो सबसे प्रबल आप देखेंगे तो ये आपका सोडियम हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों? Sodium, option number A right होगा। इनमें से किन दो तत्वों में तत्वों में युग्म में संयोजित इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है समान होती है? तो समान होती है देखिए आपका ऑप्शन नंबर बी पीबी और सी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। निम्न में से कौन सा गुणधर्म आवर्त सारणी में समूह में नीचे जाने पर समान ही बना रहता है? समान ही बना रहता है तो ये आपका संयोजकता हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे 78 का तो सी सही हो जाएगा। अगला है कि सी you C L two विलयन का रंग कैसा होता है? विलयन का रंग दोस्तों कैसा होता है? तो ये आपका नीला हरा होता है। ऑप्शन नंबर आपका बी राइट होगा। सामान्यतः जलीय प्राणी जैसे मछलियाँ अवशिष्ट का उत्सर्जन इनमें से किस रूप में करती हैं? इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका अमोनिया हो जाएगा। क्या होगा आंसर? अमोनिया। बी जो है दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा। ये आपका रीजनिंग का प्रश्न दिया गया है। आगे हम देख लेते हैं, यहाँ से है छियानवे नंबर से। देखिए जहाँ हवा के प्रवाह की दिशा अत्यधिक यानी अत्यधिक स्थिर हो, उन क्षेत्रों में निर्मित अर्धचक्राकार बालू के टीले का यानी टीले क्या कहलाते हैं? इसका उत्तर देखेंगे तो ये आपका हो जाए, हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बरखान जो है सही उत्तर हो जाएगा बरखान। भारत में जून डैश में पेट्रोल की कीमतों को मुफ्त और विनिर्मित किया जाता है, विनिर्मित किया जाता है तो ये आपका 2010 जो है सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। लाल और पीली मिट्टी डैश और डैश के कुछ हिस्सों में आसानी से जो है दोस्तों पाई जा सकती हैं।
आंसर आपका हो जाएगा उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में। कहाँ पर? उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी सही उत्तर होगा। जवाहरलाल नेहरू ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम को दासता का एक नया घोषणा पत्र के रूप में वर्गीकृत किया था? वर्गीकृत किया था। तो देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका भारत सरकार अधिनियम 1935 जो है सही उत्तर हो जाएगा। और भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा सर्वप्रथम भारत में संघात्मक सरकार की स्थापना भी किया गया था। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सौ। पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली की अनुशंसा पहली बार उन्नीस सौ सत्तावन में डैश के द्वारा किया गया था, यानी किसके द्वारा ये आपका किया गया था? तो ये आपका बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा ये किया गया था। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही हो जाएगा। देखिए भारत में पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर यानी राजस्थान में किया था। चीनी उद्योग के लिए प्राथमिक कच्चा माल डैश है। प्राथमिक कच्चा माल डैश है तो ये आपका गन्ना हो जाएगा। क्या होगा आंसर? गन्ना। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी होगा। भारत सरकार ने राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन एवं शहद मिशन नाम की एक नई केंद्रीय क्षेत्र योजना को मंजूरी दिया है जो डैश क्रांति से जुड़ा हुआ है। कौन से क्रांति से ये आपका जुड़ा हुआ है? तो देखिए ये आपका मिष्ठान हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो बी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए एपीकल्चर में मधुमक्खी पालन का अध्ययन किया जाता है। लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति के तहत किस वर्ष झांसी का जो है विलय किया था? देखिए झांसी का विलय किया था तो इसका आंसर देखेंगे तो अठारह सौ तिरपन जो है दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा अठारह सौ तिरपन। देखिए यहाँ पर देखिए झांसी का मैंने बता दिया है। अब देखिए जैतपुर की बताया तो अठारह सौ उनचास, उसके बाद देखिए आपका उदयपुर अठारह सौ बावन, अवध की बात करते हैं तो अठारह सौ छप्पन हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डैश में जल जीवन मिशन का शुभारंभ किया है। कब जल जीवन जीवन मिशन का शुभारंभ किया है? दो हज़ार उन्नीस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही उत्तर होगा। अगला है कि एम चिन्नास्वामी क्रिकेट स्टेडियम किस शहर में स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलता है बेंगलुरु में। कहाँ पर दोस्तों? Bengaluru, option number C. एक वयस्क मानव मूत्र में कौन कौन से पदार्थ होते हैं? इसका आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपको हो जाएगा पंचानवे परसेंट जल, two point five percent urea, two point five percent अन्य अवशिष्ट उत्पाद होते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो है सी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा जीव भोजन को शरीर के बाहर विखंडित करता है और फिर पचे हुए भोजन का जो है अवशोषण कर लेता है? इसका आंसर आपको हो जाएगा मशरूम होगा आंसर, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा ऊतक जो है वृक्क नलिकाओं की भित्तियों का जो है निर्माण करता है?
करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा उप आ, लिखा गया है उपकला ऊतक। क्या होगा आंसर? उपकला ऊतक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को मापने की सबसे सामान्य इकाई है? सबसे सामान्य इकाई है तो आपका ग्लोबल हेक, हेक्टेयर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। मनुष्यों में अंतःश्वसन के संबंध में नीचे दिए गए सभी कथनों में से केवल एक को अलावा अन्य सभी सही है, इनमें से गलत कथन की पहचान कीजिए। देखिए गलत के बारे में पूछ रहा है तो इसका आंसर देखेंगे तो पसलियाँ अंदर पसलियाँ जो है अंदर यहाँ पे धंसती हैं और डायाफ्राम ऊपर की ओर जो है घुसता है, तो इसका ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए यही आपका गलत हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं कहाँ पर आपका gk जीएस दिया गया है, उसको भी हम कंप्लीट करते हैं। यहाँ से है क्वेश्चन नंबर 126 से, बोला किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? जर्मनी का दोस्तों एकीकरण जो है पूरा हुआ। तो क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर अगर हम देखें तो सही उत्तर आपको हो जाएगा सेडान का युद्ध हो जाएगा, ए राइट आंसर होगा। ये सेडान का युद्ध हुआ कब था? तो ये आपका अठारह सौ एक सेकेंड सत्तर में हुआ था, 1870 में। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए हो जाएगा। अगला है कि मंगोलिया की राजधानी और मुद्रा क्रमशः कौन सा है? यह आपका हो जाएगा 27 का ऑप्शन नंबर सी उलान बटोर और तुगरिक होगा। ऑप्शन नंबर देखेंगे 27 का तो सी सही उत्तर हो जाएगा। ताशकंद उज्बेकिस्तान की राजधानी है, ठीक है। नेक्स्ट है बोला कि एस अगेंस्ट ऑड्स किसकी आत्मकथा का शीर्षक है, है ना। एस अगेंस्ट ऑड्स जो है दोस्तों किसकी आत्मकथा का शीर्षक है? तो ये आपको हो जाएगा सानिया मिर्जा का है, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस न्यूरो टेक्नोलॉजी कंपनी के वैज्ञानिकों और इंजीनियर्स द्वारा पहली बार इंसानी दिमाग में ब्रेन चिप को लगाया गया है? ब्रेन चिप लगाया गया है तो ये आपका न्यूरोलिक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो ए राइट होगा। अगला है कि आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? कौन से देश में किया जाएगा? तो ये आपका बांग्लादेश हो जाएगा। क्या होगा आंसर? बांग्लादेश। भारत का पहला आई ए स्कूल कहाँ जो है दोस्तों लॉन्च किया गया है? कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो ये आपका केरल में लॉन्च किया गया है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। हाल ही में सारथी पहल का शुभारंभ किस मंत्रालय ने किया है? कौन से मंत्रालय के द्वारा ये आपका किया गया है? तो देखिए कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन नंबर जो है 32 का ए राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक के हालिया आंकड़ों के अनुसार वित्तीय वर्ष 2023 के लिए भारत के शुद्ध घरेलू बचत दर क्या था? तो ये आपका हो जाएगा 33 का 5.3%, ऑप्शन नंबर जो है दोस्तों बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है बुकर पुरस्कार 2023 से जो है किसे सम्मानित किया गया है? बुकर पुरस्कार तो ये आपको हो जाएगा पॉल लिंच हो जाएगा आंसर, आप देखेंगे तो डी सही उत्तर होगा। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कोप 29 संगठन का आयोजन 2024 में कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा Azerbaijan Baku, option number C सही होगा।
जब किसी अम्ल की किसी क्षारक के साथ अभिक्रिया करके लवण और जल निर्माण कराया जाता है तो ऐसे रासायनिक अभिक्रिया को क्या नाम दिया जाता है? क्या नाम दिया जाता है दोस्तों? तो देखिए ये आपको हो जाएगा उदानी उदासीकरण अभिक्रिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। किसी वस्तु को एक अवतल दर्पण के सामने इसकी फोकस दूरी से दोगुनी दूरी यानी टू एफ पर रखा गया है, प्रतिबिंब दूरी एफ के पद क्या होगा? तो ये आपका टू एफ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा। तीन विकल्पों में कौन सा धातु समूह इतना मृदु मृदु होता है कि इन्हें चाकू से काटा जा सकता है और इनका घनत्व जो है कम और गलनांक भी निम्न होता है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो देखिए लिथियम, सोडियम और पोटेशियम होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। जल का रासायनिक समीकरण H2O और H2O लिखने के लिए MS word इनमें से किस विशेषताओं का उपयोग सामान्य रूप से किया जा सकता है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका जो है सब सब्सक्रिप्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। नेक्स्ट हमारा है बोला कि इन्वेट बोला कि इन्वेटोरियल प्लेट पर कोशिका के केंद्र में गुणसूत्रों का संरक्षण माइटोसिस के किस चरण में जो है दोस्तों संदर्भित होता है? तो ये आपको हो जाएगा मेटाफेज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको ये सब रीजनिंग का प्रश्न दिया गया है, तो आप सभी लोग जो है ग्रुप में ज्वाइन होकर ये सब सेट बना सकते हैं। इसमें देखिए आंसर भी बहुत अच्छे तरीके से दिया गया है, प्लस डिस्कशन भी बहुत तगड़े तरीके से है। तो आप जो है ग्रुप में ज्वाइन होंगे तो आपको देखिए 150 क्वेश्चन का सेट दिया जाएगा और साथ में आपका जो है दोस्तों डिस्कशन भी आपको यहाँ पर यानी सॉल्यूशन भी रहेगा। तो आप जो है ग्रुप ज्वाइन होकर सब सेट बनाइए। वीडियो कैसा लगा है कमेंट कीजिएगा। इसके पहले का अगर आप वीडियो नहीं देखें तो उसको भी देख लीजिएगा ताकि आपका रिवीजन डेली बेसिस पे होता रहेगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।